जालोर जिले की जीवनरेखा के नाम से आई नर्मदा नहर अब बाढ़ का सबब बन रही है। नहर पच्चीस जगहों से टूट चुकी है और सरकार स्थिति से पार पाने की कोशिशों में जुटी हुई है। मुख्यमंत्री आवास पर शनिवार की रात्रि में हुई बैठक में अधिकारियों ने बताया कि मुख्य नहर पच्चीस जगह से टूटी है और बाढ़ की वजह बन रही है। नर्मदा नहर पर मरम्मत एवं पुनरुद्धान का कार्य चालू किया जा चुका है। वहां पचपन जे सी बी एवं टे्रक्टरों और सैकड़ों श्रमिकों की मदद से कार्य चल रहा है। इन अधिकारियों ने बताया कि जालोर जिले में उन्नीस अभियंता व उनचास दक्ष श्रमिक, सिरोही में पच्चीस अभियंता व तिरसठ दक्ष श्रमिक तथा पाली में आठ अभियंता व चौवालीस दक्ष श्रमिक कार्य कर रहे हैं। जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग ने पंद्रह में से तेरह कस्बों में सेवाएं बहाल की है। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में एक सौ चार अभियंता तथा सात सौ छब्बीस तकनीकी कार्मिकों को तैनात किया जा चुका है। जल संसाधन विभाग की सूचना के अनुसार बाढ़ प्रभावित जिलों में दो सौ बारह स्थानों पर नुकसान हुआ है। वर्तमान आंकलन अनुसार मरम्मत व पुनरुद्धान के लिए लगभग दो सौ साठ करोड़ रुपए की जरूरत होगी।